हेलो एवरिवन स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर तो जैसा कि मैंने आपको कहा था कि आपको कहीं तरह की प्रॉब्लम को फ्रेस करना बढ़ रहा है तो आप सभी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता देना तो आज उन्हीं का सिलूशन मुझे पता है जिनका मुझे आइडिया है वो मैं आपसे शेयर करूंगा जिनका नहीं है वो भी बताऊंगा बट सिंपल से लुटी बताएं तो हम सभी मिल के काम करें तो कोईने को सलूशन मिली जाएगा पहले मैं आपको वह चीज़ते बता देता हूं जिनका मुझे आईडिया है जिनके बाहर में मुझे पता है जैसे कोशन वे तक हुए सारे स्टूइट्स का था यह कुशन कैसा था कि सी ज्वर आपको सबसे पहले आपको क्या करना है इतना तो आप सभी ने काम किया हुआ कि अगर आप फॉर्गेट पॉसवर्ट पे क्लिक कर रहे हो तब भी आपके पास पहले हम बात कर लेते हैं चलो लॉग इन वले की ओटी पे नहीं है उसके उसके सलूशन है अगर आपके पास इमेल इडी फिल अब करो और फिर फोन नंबर फिल अब करो आप या फिर एक चीज़ करते हों आप जब आप फोन फिल पर पर रहे हैं आपकी आपको आ रही है बडिएरेक्ट लीडिंबॉक्स में नहीं आरी वह जो स्पैम फोल्ड्र रहता आके ईमेल में यहां पर आपको चेक करना है वहां पर आपको मेल आयो सकता है तो यह सारे काम आपको करनें आपको जरूर कुछ ना कुछ आपको result मिलेगा अच्छा ही result मिलेगा बागी बात कर लेते हैं कि जब हम login कर रहे हैं password भी बी सही है उसके बाद email email ID भी सही है तो भी Login नहीं और तो वहाँ पर क्या problem है सबसे पहले तो आपको चेक करना है कि आपने email ID और पास्वेट सही फिल किया वह आपने चख किया ही होगा दूसरे काम आपको क्या करना है वहाँ पर जब आप परस्ट लेटर है उसको कैपिटल की जगा स्मॉल कर देना क्योंकि कहीं सारे स्टुडेंट्स का सुलूशन यहां से मिला है वह फर्स्ट लेटर कैपिटल लिगे रहे थे आपको उसको चेंज करके स्मॉल में करना इसकी करेंट भी कहीं तरह की रिजल्ट पॉजिटिव शो इसके बाद पासवर्ड डाल रहे थे उसके बाद के किया तो कैप्चर आपको बढ़ना पड़ता ना वह दुबार से ट्राई अनधर मतलब एक और ऑप्शन होता है कि रिफ्रेश करो या एक न्याव कैप्चर चाहते हो तो ने वाले पे क्लिक करो फिर आप उसको सब्मिट करो फिर देखना आपको हो जाएगा तो इस चीज से भी कहीं सारे स्टुटेंट्स को स्लूशन मिला है आप भी ट्राई करके तको आपको भी स्लूशन मिल सकता है उसके बाद एक चीज और आपको पासवर्ड स्लेक्ट करना उसकी कुछ कंडिशन से आपको पता होगा आपक आप आपको सही ही नहीं माना जाएगा इस चीज का अभी आपको ध्यान रखना है स्पैलिंग से आपको चैक करने या आपको बता दिया तो ओटीपी वाली जो प्राब्लम तही या लोग इन वाली प्राब्लम थी वह आपको यह सारे चीज चाहीं करो आपका जरूर काम करें था मैंने किया था email ID और जो mobile number दोनों सब्मीट के थे ओटीप लिए वो क्या option आता है या तो email ID बरो या phone number बरो मैंने दोनों काम के थे email ID को भी फिल के था phone number को भी फिल के था मेरे नंबर पर उसके बाद था ठीक है तो आपको क्या करना एक बार फिर से बता रहा हूं स्पैलिंग चेक करने फॉस्ट लेटर स्मॉल होना चाहिए mobile number email email ID दोनों फिल करो वहां पर यूजर नेम आपको पासवर्ट जो आपको उसमें सारी चीज़ें नंबर होना चाहिए चाहिए स्पैम फॉल्डर में अपने मेल चेक करो ब्राउजर चेंज करो वरना मोबाइल चेंज करो ठीक है यह सारी चीज़ें आप करो ट्राइब देखो अब यह तो एक प्रॉब्लम थी जिसका मैंने पहले बीडिसकर्स किया था अब कुछ और प्रॉब्लम लेते हैं वह डिसकर्स कर लेते हैं जैसे यहां पर कहा गया है ब्रदर मेंने पासवर्ट चेंज भी कर लिया है त्रू ओटीप फिर भी प्लीज चैक यू्सरे मैं पर पासवर्ट जो मतलब आपको पहले आ रहा को वह इनको आप आ रहा Hai पासवर्ट चेंज करने के बाद आ रहा है कि आपना यूजच चेक करो तो मैं एक ही चीज सज्ट करूँगा कि आप वही काम कर जो आप इमेल आइडी वाँ पर फिल कर रहे हैं उसका फर्स्ट लाइटर देखो अगर वह कैपिटल है तो उसे स्मॉल कर दो इस चीज़ का ध्यान रखो दूसरी बात अब यह ध्यान रखो पासवर्ड देखो अपने पासवर्ड जो कंडिशन रखी गई ह है वाँ पर वह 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 पासवर्ड आप नहीं रखा है यह दो चीज़ करो इसके बाद सब्सक्राइब पर भांज आएगा वह तो यह solution मेरे पास है इससे अगर होता है तो अच्छी बात है नहीं होता आप comment section में comment करके बताओ जरूर जिसको पता होगा वो इसका comment करके आपको answer जरूर देगा मुझे कुछ दिर में पता लग जाएगा तो में comment में आपको reply जरूर करूंगा क्योंकि आपके आपके पास time कम है इसलिए मैंने आज सोचा कि आज इनका reply करते हो वरना मैंने कुछ दिनों बाद reply करना था ठीक है तो comment section में अगर इनके submit हो गया तो क्या उसे कोई problem होगी देखो thumb impression उनीक उनीक लिए जरूरी था जिनोंने अपना अधार कार्ड नहीं डाला था वहां पर जैसे जिसने अधार कार्ड कर रहे थे अधार कार्ड वहां पर मांगा गया था अगर आप अधार कार्ड की details वहां पर दे रहे हो तो आप को thumb impression के जरूरत नहीं है वहां पर कोई problem नहीं अगर आपने वहां पर अधार कार्ड नहीं दिया कोई और ID दी अपनी जैसे अपने वोटर कार्ड दे दिया अपने पैंड कार्ड दे दिया इस तरह की चीज़ अगर आपने सामने रखी है तो आप के लिए thumb impression जरूरी था और अगर आपने thumb vibration नहीं दिया वहां पर उसको scan करके upload नहीं किया है और अपने finally submit कर दिया है तो अब आप कुछ नहीं कर सकते उसको edit नहीं कर सकते मैं आपको बतातों आपको क्या करना है एक same question हो रहा है फिर आपको solution देते हैं यहां पर कहा गया था फोटो कैसे change करें आपको देखो जब भी form बरना है इन चीजों को दियान रखना होता है जब भी form बरते हो ना उसका पूरा PDF रहता उसको द्यान से पढ़ना है एक एक चीज़ को पढ़ना होता उसके बाद form बरना चाहिए ठीक है अब यहां पर देखो कहा गया था कि जब आप register करोगे फर्स कर दिया है उसके बाद बिल्कुल भी चेंज नहीं कर सकते वह उस PDF में जो नोटिफिकेशन था आप यह क्लिरली मेंशन किया गया है तो अब आपसे कोई भी प्रॉब्लम होगे चाहिए थम नेल की थम इंपरेशन की प्रॉब्लम है चाहिए फोटो की प्रॉब्लम है चाहि लिए स्रेंट इनको को ब्रॉब्लम हो रही है और सॉमिट कर दिया उनको क्या करना है आपको क्या करना है आपको साधी register करना होगा अब आप बोलो को दुबार τις अम करते हैं फिर आता है कि मोबाइल ने अभर एक्जिस्ट इमेल आइड एक्जिस्ट यूजर इस तरह की चीज़ ना रही है तो आपको क्या करना है सबसे पहली बात आपको मुबाइल नमबर और इमेल आड़ी चेंज करना है मुबाइल नमबर आपके घर में किसी के सब के पास है किसी का भी मुबाइल नमबर लो इमेल आड़ी भी किसी के पास होगी नहीं है तो नहीं इमेल आड़ी बना लो टाइम लगना नहीं है तो मुबाइल नमब details change करने हैं तब ही आप दोबारे से register कर पाओगे और आपको एक चीज़ बता दो कितनी जितना आपको मन करता आप रेजिस्टर कर सकते हो बट आपको माना जाएगा सेप्ट किया जाएगा वह सबसे लास्ट वाला चौप रेजिस्टर करोगे वही उसी का सेप्ट किया है जिनके मिस्टेक होगे फॉर्म में वह अभी से जल्दी से जल्दी नई रेजिस्टर सेशन स्टार रेजिस्टरेशन स्टार्ट करें क्योंकि टाइम आपके पास कम है इतना आपको भी पता कि क्या पता और किस तरह की प्रॉब्लम सा फेस करोगे तो जल्दी से रेजिस् application form को preview कर रहा हूं तो reset your form and fill again आ रहा है यह कई students के comment थे कि application form हमने सब कुछ submit कर दिया नीचे preview का option आते हमें preview करने के लिए जा रहा हूं तो वहां पर आ रहा है कि form fill करो दुबार से fill करो दुबार से fill करो तो वहां पर हो सकता है कि registration registration के time पर आपसे कोई mistake हो गई है यह last में जब आपसे वह OTP मांग रहा था mobile number और email ID दोनों की OTP आपने वह submit नहीं दी वहां पर कोई conditions वाइलेट किया है इस तरह का कुछ किया या photo वगएर आपने से अप्लोड नहीं की वह ऐसा कुछ हुआ है तो उसकी कारण यह हो सकता है कि आपको कह रहा है कि दुबार से form fill करो तो आपको भी यह सज़ेस्ट करूं क्योंकि इसका solution अभी मिल नहीं रहा और आपको भी time आपको बार solution है तो इस बार जब form भरोगे सबसे हर एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है photo के size का ध्यान रखना है जो बहुत चीज़ देख रहो दो तीन बार चेक करो उसके बाद समिट करो जल्दी बाजी करने वाले यहां पर कोई बात नहीं है एक यहां पर कहा जा रहा है कि अच्छा एक यहां पर कहा गया कि payment वगएरा कर लिया मतलब मैंने payment भी कर लिया उसके बाद यूपिय से payment क्या देखो payment जा मरजे से करो उसके बाद आप कह दो कि form जो मैंने फिल कर दिया उसका प्रिंट देख रहा हूं प्रिव्यू कर रहा हूं लास्ट में तो उसमें पर वह तो section जहां पर payment के बारे में बता जाता है यह कहा गया तो देखो आपको वेट करना होगा इसके लिए तीन से चार दिन कम से कम वेट करो आप आपने कहा शायद दो दिन वेट किया तीन से चार दिन वेट करो आपको उसे प्रॉब्लम नहीं है कि form के उस section में क्या आ रहा है आपको में यह चीज़ देखना है कि साथ में जो payment status वाला option है वहां पर क्लिक करो अगर वहां पर success आ रहा है तो किसी तरह की प्रॉब्लम वाली बात नहीं है कि आप टेंशन मतलो आपको form submit हो चुका है ठीक है तो और कोई प्रॉब्लम थे यहां पर देख लो मैं यहां पर और कोई यहां पर डाउट था हां एक कहा कि आटो मुबील वाले जो थे आटो मुबाइल का हो आटो मुबील को क्या कर रहे थे मेकैनिकल के थ्रूब्लाई कर सकते थी इस बार क्लेरी मेंशन नहीं किया गया है तो हाँ अगर आप अगर आप अगर छोड़ दोगे तो बाद में कोई सब्मिट करें देख लो सो रुपे की बात है इसमें जदा बड़ी बात नहीं कोई ठीक है तो आप कर सकते हो उसके बाद आगया अफ्टर रेजिस्टेशन जब न्यू पासवर्ट सैट करता हूं वह सब्मिट नहीं हो रहा है तो फिर से वही बात है कि आपने पासवर्ट जो वह शायद से वह कंडिशन जो मैंने बताया वह साथ चीज़ें वहां पर इंक्लूड नहीं की है आप जो वहां पर यूजर नेम डाल रहे है इमेल डाल रहे है उसका फरस्ट लेटर कैपिटल होगा इस तरह की चीज़े करो फिर उसके बाद जो कैप्चा है उसको निया रही है मतलब की डेटा बार तो ठीक है इंट पॉइंट फॉर बट एट इसका कोड मांगा जा रहा है वहां पर इसका क्या फंडा यह मुझे कुछ समझ नहीं आया यह आप बागों से डिसक्रस करो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके स्टूइंट बता देंगे जिनको इनके ब तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना ठीक है क्योंकि आप अगर आपको फर्स बनता है कि आप दूसरों की हल्प करो तो आपको भी किसी सोर्स से कोई इन्फॉर्मिशन मिलती है तो यहां पे जरूर्ब शेयर करना क्योंकि सबको यार टाइम पूछ लेंड़ के पूछ लेंडा